namaskar doston, आप सभी का अपने इस चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो पर मैं बात करने वाला हूं CRT tv पर आने वाले एक falt के बारे में। और सबसे पहले दोस्तों मैं आपको falt दिखा दूं तो आप देख सकते हैं कि यह जो टीवी है तो 14 इंच का अकाई टेलीविज़न है। और इस पर दोस्तों प्रॉब्लम क्या है तो आप प्रॉब्लम देख सकते हैं कि picture के साथ में आपको रेड colour में परछाई दिख रही है। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है तो आपको अक्सर दो प्रकार से टीवी पर देखने को मिलता है। एक तो जब उस colour का कैथोड ट्यूब से डाउन हो जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा, तब दोस्तों आपको ऐसा falt देखने को मिलता है और उसके लिए आपको picture ट्यूब को चार्ज करना होता है। और इसके अलावा दोस्तों अगर आपका ट्यूब सही है तब भी आपको इस प्रकार से falt किस कारण से देखने को मिलता है तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूं और आपको इस falt को मैं आपको आज इस वीडियो पर ठीक करके भी दिखाऊंगा। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है तो किस कारण से आपको देखने को मिल सकता है तो आप देख सकते हैं कि यह इसका किट है। और इस पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसका जो 180 वोल्ट सप्लाई है जो कि एसटी से आपका आता है और एक डायोड से होते हुए, और यह दोस्तों आपका एक कैपेसिटर लगा होता है जिसका वैल्यू होता है 4.7 म्यू एफ ढाई सौ वोल्ट के लगभग, जो कि आपका इस बेस पर पहुंचता है। तो दोस्तों कभी भी अगर ऐसा falt आता है तो दोस्तों ये जो कैपेसिटर है जिसका वैल्यू है 4.7 म्यू एफ ढाई सौ वोल्ट के लगभग, तो अक्सर ऐसा falt दोस्तों आपको इसके ख़राब होने के कारण भी, वीक होने के कारण भी आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इस प्रकार से अगर कभी प्रॉब्लम टीवी पर देखने को मिलता है तो सबसे पहले आपको इसे चेंज करके एक नया कैपेसिटर आपको लगाकर देखना है और इसका जो वोल्टेज है तो आपको वोल्टेज भी चेक करना है। आपको लगभग इसके पॉजिटिव सप्लाई पर 180 वोल्ट के लगभग आपको डीसी सप्लाई आपको मिलना चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों हम मल्टीमीटर से इसका वोल्टेज चेक करेंगे और इसके बाद हम इसे नया लगाकर देखेंगे और प्रॉब्लम देखेंगे कि हमारा जो प्रॉब्लम है तो सही होता है या कि फिर नहीं। अब दोस्तों हम इसका जो 180 वोल्ट सप्लाई है तो सबसे पहले हम चेक करेंगे जो कि एसटी से आपका एक डायोड और कैपेसिटर से होकर और आपके बेस तक जाता है। तो अब दोस्तों मैं आपको यहाँ चेक करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ हमें 180 वोल्ट के लगभग मिलना चाहिए। तो दोस्तों हमें यहाँ 114 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है।
तो दोस्तों इसका मतलब कि ख़राबी हमारे किट से है और यह जो कैपेसिटर लगा हुआ है 4.7 पॉइंट सेवन म्यू एफ ढाई सौ वोल्ट का, तो दोस्तों यह वीक हो चुका है, ख़राब हो चुका है। और अब दोस्तों मैं एक नया कैपेसिटर लगाऊंगा और मेरे पास जो कैपेसिटर है टेन म्यू एफ ढाई सौ वोल्ट का है। तो दोस्तों हम इस पर टेन म्यू एफ ढाई सौ वोल्ट का कैपेसिटर भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इसे लगा लेता हूं और हम falt देखेंगे हमारा जो प्रॉब्लम है तो सही होता है या कि फिर नहीं। अब दोस्तों मैंने कैपेसिटर को चेंज कर दिया है और यह दोस्तों पुराना वाला कैपेसिटर है जिसका वैल्यू है four point seven mu F ढाई सौ वोल्ट और मैंने इसके जगह पर टेन म्यू एफ ढाई सौ वोल्ट का कैपेसिटर नया लगा दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और अब दोस्तों हम टीवी को चालू करेंगे और टीवी को चालू करने के बाद हम इसका जो वोल्टेज है तो चेक कर लेते हैं। पहले हमें यहाँ 113 वोल्ट के लगभग मिल रहा था और अब दोस्तों हमें यहाँ कितना सप्लाई मिल रहा है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अब हमें यहाँ 183 वोल्ट के लगभग मिल रहा है। इसका मतलब दोस्तों जो falt था तो टीवी किट पर था। और अब दोस्तों हम टीवी को ए वी मोड में करके भी देख लेते हैं कि जो प्रॉब्लम था तो सही हुआ कि नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि टीवी पर जो प्रॉब्लम था, जो picture के साथ में लाल colour में छाया आ रहा था, तो दोस्तों वह ठीक हो चुका है। इस प्रकार से दोस्तों अगर कभी भी falt आता है तो इस falt को आप इस प्रकार से किसी भी कंपनी के टीवी पर ठीक कर सकते हैं। अगर यह जानकारी आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।